Hello friends, this is BSI academy classes. आज के इस लेक्चर में NTA UGC NET JRF SET के Paper 1 को डिस्कस करेंगे और Paper 1 के अंदर आज हम मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ये आपका लाइव सेशन है। इसके अला-, अलावा अगर आप Paper 1 का प्रीवियस 10 ईयर का कंप्लीट पीडीएफ चाहते हो विथ एक्सप्लेनेशन के साथ, तो आप हमारी वेबसाइट W W dot B S academy dot in visit कर सकते हैं। तो जितने भी लोग लाइव हैं जल्दी से आप कमेंट कर दीजिएगा और अपनी प्रेजेंट शो कर देना, ठीक है। चलिए तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले जो student N T U G C NET J R F की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए हमने Paper 1 और Paper 2 दोनों का ऑनलाइन कोर्स मॉड्यूल और टेस्ट सीरीज लॉन्च की है। ऑनलाइन कोर्स में आपको previous pre recorded video classes, previous paper का solution, live classes, theory lectures, MCQs, practice set और पीडीएफ्स मिलने वाले हैं विथ लेटेस्ट पैटर्न के आधार पर। Registration ओपन है। Registration के रिगार्डिंग आप WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी website W W dot B S academy dot in पर विजिट कर सकते हैं फॉर मोर इंक्वायरी। जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, जो भी इंक्वायरी चाहिए, आप WhatsApp करिए, कॉल करिए या फिर हमारी वेबसाइट विजिट करिए। इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स हैं वहाँ से भी आप हमें सीधा फॉलो कर सकते हैं। चलिए तो बिना टाइम वेस्ट के सीधा हम लेक्चर की ओर चलते हैं और लेक्चर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। फर्स्ट क्वेश्चन है, at what rate percent per annum will a sum of money double in 8 year. यानी कोई, अ, कोई मनी है, कोई मनी है वो आपका जस्ट डबल हो जाता है 8 ईयर में, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, तो यानी उसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है ये आपको बताना है। चलिए तो पहले इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ थ्योरी का कॉन्सेप्ट आपको डिस्कस करना चाहूँगा। जैसे अगर हम बात करें, अगर हम बात करें जैसे जस्ट लाइक हमारा अमाउंट अगर 100 है, अमाउंट अगर 100 है और वो डबल हो जाता है, डबल का मतलब क्या है, यानी 200 हो जाता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है यानी 100 पे जो इंटरेस्ट आया वो आपका 100 ही आया, यानी जस्ट उसका डबल आया, यानी 100% आया। बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है ना, क्योंकि 100% है कोई चीज़ उसका डबल हो रही है यानी 200% हो रही है। ये बात समझ में आ रही है आपको। अगर कोई वैल्यू आपकी ट्रिपल हो रही है, कोई वैल्यू ट्रिपल हो रही है, तो यानी उसमें जो इंक्रीमेंट आया है, उसमें जो इंक्रीजमेंट आया है वो आपका टू ट्वें-, टू हंड्रेड परसेंट का आया है। ये आपको समझ में आया क्यों? क्योंकि कोई ह-, कोई वैल्यू आपकी हंड्रेड परसेंट थी और उसका डबल हो गई, यानी हंड्रेड परसेंट इंक्रीज़ हुआ, और अगर उसका ट्रिपल हो गई यानी टू हंड्रेड परसेंट इसका इंक्रीज़ हुआ। अगर यहाँ पे मैं बोलूँ अगर कोई वैल्यू नाइन टाइम्स है, यानी नाइन टाइम्स है, तो कितनी परसेंट का इंक्रीजमेंट हुआ, तो आप बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो है और नाइन नाइन परसेंट आपका नाइन टाइम्स हो रहा है, यानी एट हंड्रेड परसेंट आपका जो वैल्यू है वो इंक्रीज़ हुई है। अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो यहाँ से मैं एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करना चाहूँगा। ये कॉन्सेप्ट कौन सा बनेगा, देखो कॉन्सेप्ट ऐसा बनेगा जस्ट लाइक अगर आपका सपोज that आपका अमाउंट पी है, पी है यानी पी में आर मल्टीप्लाई टी परसेंट की वैल्यू अगर हम इंक्रीज़ करते हैं तो हमें अमाउंट मिलता है। तो हमें क्या मिलता है, अमाउंट मिलता है। कैसे, जैसे सपोज that हमारा देखो हंड्रेड परसेंट था, जैसे यहाँ पे अगर मैं वैल्यू की बात करूँ, वैल्यू जैसे हम एग्जांपल पे लें, जैसे आपका हंड्रेड वैल्यू है, ठीक है, और हमें डबल करनी थी, यानी डबल यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका हंड्रेड है वन ईयर में, तो हंड्रेड परसेंट आपका इंक्रीज़ होगा। हंड्रेड परसेंट इंक्रीजमेंट का मतलब है अमाउंट आपका कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड हो जाएगा। ये आपको बात समझ में आ गई, ये बात आपको समझ में आ गई है। तो इसी आधार पे अगर यहाँ से फॉर्मूला निकल के आएगा कि यानी जो भी वैल्यू डबल हो रही है, अगर जो भी वैल्यू डबल हो रही है, जैसे अगर उसका परसेंटेज हमें निकालना है तो हम R T percent equal to आपका अगर हम हंड्रेड कर देते हैं, क्योंकि हंड्रेड वैल्यू आपकी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू है। ये आपको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? ठीक है, तो यहाँ से अगर हम क्वेश्चन की तरफ चलें, क्वेश्चन आपका क्या है, देखो we know that, हम जानते हैं कि जो हमारा फॉर्मूला बेसिक होता है आप इससे भी सॉल्व कर सकते थे। इसके अलावा R T percent equal to आपका हंड्रेड हो गया, ठीक है, तो यहाँ से आर की वैल्यू निकल के आ गई आपकी हंड्रेड डिवाइड बाई एट। देखो एट क्या है, टाइम्स है, एट आपका टाइम्स है, और हंड्रेड जो कि आपका फॉर्मूले में ये होता है वो वाला हंड्रेड है। आप मैं इसको और बेसिक करके बताऊंगा आगे जो हमारा फॉर्मूला है उसी आधार पर, ठीक है। तो यहाँ से आर की वैल्यू निकल के आ गई ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अगर यहाँ पर सपोज that यहाँ पे अगर आपका कोई वैल्यू ट्रिपल होती, कोई वैल्यू थ्री टाइम्स होती, तो क्या, तो फॉर्मूला क्या बनता, तो फॉर्मूला बनता R T equal to two hundred percent, two hundred percent. क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो इंक्रीजमेंट हो रहा था वो टू हंड्रेड परसेंट का हो रहा है, जब भी तो वो वैल्यू ट्रिपल हो रही है, जब भी वो वैल्यू थ्री टाइम्स हो रही है। डबल का परसेंट, डबल का मतलब क्या है? डबल का मतलब है हंड्रेड, यानी हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हुआ। यानी ये आर टी की वैल्यू हंड्रेड क्यों है, ये आपको समझ में आई। हंड्रेड इसीलिए है क्योंकि जो अमाउंट है हमारा, जो प्रिंसिपल है, उसमें हंड्रेड इंक्रीज हुआ है, हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हुआ है, तभी वो डबल हुआ है। तो यहाँ से आर की वैल्यू आप इजीली निकाल लिया। इसी आधार पर अगर नाइन टाइम्स होता तो आर टी की वैल्यू क्या होती, आर टी की वैल्यू होती एट हंड्रेड परसेंट। ये आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि ये समझ में आ गया तो जब भी आपसे पूछा जाएगा, चाहे वो अमाउंट आपका डबल हो, ट्रिपल हो, फोर टाइम्स हो, फाइव टाइम्स हो, सिक्स टाइम्स हो, जितने भी टाइम्स हो, आप उससे वन माइनस करके आप उसका इंक्रीज़ कर देना, ठीक है। चलिए तो अब हम करते हैं जो आपका फॉर्मूले बेस पे क्वेश्चन को सॉल्व। तो फॉर्मूला जैसा कि हम जानते हैं कि ये आपकी वैल्यू है, जैसे प्रिंसिपल पी हो गया, एस आई आपका वो भी पी हो जाए क्योंकि डबल हो रहा है तो एस आई भी पी होगा, और टाइम है आपका एट परसेंट, एट ईयर, ठीक है। तो यहाँ से और आपका इजी सॉल्व करोगे तो ये आपका बिल्कुल बेसिक है, जो मैंने ऊपर सॉल्व कर दिया वही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल के आ गया, यानी option one is the correct answer, twelve point five percent. तो देखो इस क्वेश्चन को लाने का यही मकसद है, यानी जब भी आपका एसआई में कोई क्वेश्चन आता है, जब भी वो अमाउंट मनी है वो आपका डबल होता है, थ्री टाइम्स होता है, फोर टाइम्स होता है, फाइव टाइम्स होता है, या फिर एट टाइम, नाइन टाइम्स, जो भी टाइम्स आए, आप ये चेक करना कि उस अमाउंट में कितनी परसेंट का इंक्रीमेंट हो रहा है, यानी आर टी की वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगी। आर टी की वैल्यू निकाल लोगे तो या तो आर दिया होगा या फिर टाइम दिया होगा, जो भी दिया होगा हम उसको रख के आसानी से वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए तो क्लियर हो गया होगा, बिल्कुल इजी है। कहीं पे भी अगर आपको डाउट आया तो आप कमेंट करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, sum of R S three three twelve was divided among hundred boys and girls in such a way that the boy gets three point three point six zero and each girl two point four zero, the number of girls is. यानी क्वेश्चन समझ में आ रहा है, यानी हंड्रेड बॉय एंड गर्ल हैं जिसमें अमाउंट एक three three one twelve sorry three three hundred twelve की जो रुपीज़ है उसको हंड्रेड बॉयज़ एंड गर्ल में डिवाइड किया हुआ है, लेकिन पर बॉयज़ एंड पर गर्ल की वैल्यू भी दी है। पर बॉयज़ की जो पर बॉयज़ की वैल्यू है वो थ्री पॉइंट सिक्स ज़ीरो है और पर गर्ल की जो रुपीज़ है वो टू पॉइंट ज़ीरो है, टू पॉइंट फोर ज़ीरो है, ठीक है। अब अगर हम इस क्वेश्चन को तो पूछा क्या है, गर्ल्स की जो नंबर ऑफ गर्ल्स हैं वो कितनी होंगी ये आपको बताना है। चलिए तो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगर हम फर्स्ट कंडीशन को देखें तो फर्स्ट कंडीशन में क्या है, अगर नंबर, नंबर ऑफ बॉयज़ अगर हम एक्स मान लेते हैं और नंबर ऑफ गर्ल आपकी वाई मान लेते हैं, तो यहाँ पे एक्स प्लस वाई आपका हंड्रेड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिया है हंड्रेड बॉयज़ एंड गर्ल्स है, ना तो हमें गर्ल्स की वैल्यू पता है ना ही बॉयज़ की पता है। तो यहाँ से x y, x plus y आपका हंड्रेड हो जाएगा। ये आपको समझ में आ गया, ये आपको समझ में आ गया। तो आगे और बढ़ती हैं जो हमें और कैलकु जो इक्वेशन दी है। चलिए पर बॉयज़ और पर गर्ल्स की अगर हम वैल्यू में काउंट करें, क्योंकि हंड्रेड बॉयज़ और गर्ल में जो अमाउंट डिवाइड किया गया है वो थ्री थ्री हंड्रेड ट्वेल्व है। तो थ्री हंड्रेड ट्वेल्व को अगर हम पर बॉयज़ और पर गर्ल के आधार पर डिवाइड करें तो ये आपका एक्स की वैल्यू में आपका थ्री पॉइंट सिक्स ज़ीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा और वाई इन गर्ल्स की वैल्यू में आप टू पॉइंट फोर ज़ीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेल्व के इक्वल। तो ये आपकी क्वेश्चन नंबर सेकंड हो गई, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो गई। तो फर्स्ट और टू से आप सेकंड जो इक्वेशन दोनों को सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से एलिमिनेट होके एक्स या वाई की वैल्यू निकल आएगी। तो यहाँ से अगर हम ध्यान से देखें, क्योंकि दोनों को अगर हम सॉल्व करें, या तो आप एक्स में एक्स को एलिमिनेट कर दो या फिर आप वाई को एलिमिनेट कर दो, जो भी आप करना चाहो आप इजीली कर सकते हैं। चलिए हम आगे सॉल्व करते हैं। और सबसे पहले हम देखो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करते हैं थ्री पॉइंट सिक्स ज़ीरो से, थ्री पॉइंट सिक्स ज़ीरो से फर्स्ट इक्वेशन में आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपका हो जाएगा और ये आपकी सेकंड इक्वेशन है। दोनों को अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आपकी वैल्यू कैंसिल हो जाएगी और यहाँ से ये वैल्यू निकल के आ जाएगी आपकी कितनी, ये वैल्यू आपकी निकल के आ गई one point two zero y equal to forty eight. ये y की वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगी फोर ज़ीरो यानी फोर्टी। तो y की वैल्यू निकल के आ गई। Y क्या था आपका, y आपका गर्ल्स था और पूछी किसकी वैल्यू है, गर्ल्स की, तो y की वैल्यू आपकी 40 हो जाएगी। अगर आपको y की वैल्यू यानी गर्ल्स की वैल्यू पता है तो आप बॉयज़ की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि गर्ल्स और वैल्यू जो बॉयज़ में रिलेशन दिया है कि टोटल हंड्रेड है, तो अगर गर्ल्स और बॉयज़ की टोटल वैल्यू में से गर्ल्स की वैल्यू फोर्टी माइनस करोगे तो आपकी बॉयज़ की वैल्यू निकल आएगी। लेकिन पूछा हमें गर्ल्स की है तो आंसर क्या हो जाएगा, option B is the correct answer. ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ें। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। तो यहाँ से गर्ल्स की वैल्यू आ गई। अब next question, question number third. Third question क्या है, there are four prime number written in ascending order order magnitude, यानी असेंडिंग ऑर्डर में प्राइम नंबर को हम लिखते हैं। The product of the first three is three three hundred eighty five and of the last three is one thousand one. ठीक है, फाइंड द फोर्थ नंबर. तो फोर्थ नंबर क्या होगा, देखो क्वेश्चन क्या है, यानी चार प्राइम नंबर है जिनको हम असेंडिंग ऑर्डर यानी बढ़ते क्रम में लिखते हैं। तो फर्स्ट थ्री के जो प्राइम नंबर है उनका प्रोडक्ट दिया है थ्री हंड्रेड एटी फाइव, ठीक है, और लास्ट के थ्री का प्रोडक्ट दिया है वन थाउजेंड वन।
अगर हम इसको ध्यान से देखें तो यहाँ से एक वैल्यू आपकी निकल के आएगी, वो वैल्यू क्या होगी, यानी product of first three number और product of last three number. अगर हम इनको डिवाइड करते हैं, अगर हम इनको डिवाइड करते हैं तो यहाँ से फर्स्ट नंबर और फोर्थ नंबर निकल आएगा, क्योंकि अगर यहाँ से देख कैंसिल करेंगे तो देखो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड और थर्ड है और यहाँ पे सेकंड थर्ड और फोर्थ है, तो यहाँ से सेकंड और थर्ड आपका एलिमिनेट हो जाए क्योंकि दोनों का आपका प्रोडक्ट में है। तो यहाँ से फर्स्ट और फोर्थ की वैल्यू निकल आएगी और पूछी किसकी वैल्यू है, फोर्थ नंबर की वैल्यू पूछी है। तो यहाँ पे जस्ट आपका डिनोमिनेटर में जो वैल्यू आएगी वही आपकी फोर्थ की वैल्यू आएगी, फोर्थ नंबर्स की, फोर्थ नंबर्स नंबर की, ठीक है। चलिए तो हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप प्रोडक्ट दिया है तो हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से फाइव डिवाइड बाई थर्टीन आ जाएगा। आप पूछी कि किसकी है, फोर्थ की, फोर्थ क्या है, थर्टीन है। अगर फर्स्ट की पूछी जाती तो फाइव होता और थर्ड और सेकंड की पूछी जाती तो हम उसको और इजीली सॉल्व कर लेते। तो यहाँ से क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option C is the correct answer, क्योंकि जो कि थर्टीन है, ठीक है। इजी है, बिल्कुल इजी है, कहीं पे डाउट आए तो आप कमेंट करिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर है। फोर क्या है, the ten year ago A was half of B age, यानी ए की जो एज है टेन ईयर एगो वो बी की हाफ है, ठीक है। If the ratio of their present age three by four, what will be the total of their present age, यानी तो उनकी अगर उनकी प्रेजेंट एज का रेशो दिया है थ्री बाई फोर, तो what will be what will be the total their present age, तो उनके जो टोटल प्रेजेंट एज का जो टोटल है वो आपको बताना है। तो ये बिल्कुल इजी है, जस्ट आपको रिलेशन दिया है वैसे ही आप सॉल्व कर लो इसे। तो रिलेशन क्या है, यानी एक्स और वाई में ए और बी में रेशो दिया है, ए बी में टेन ईयर रेशो दिया है। अगर हम ए की वैल्यू एक्स मान लेते हैं तो बी की, बी की वैल्यू टू एक्स हो जाती है। क्यों? क्योंकि ए टू का हाफ है टेन ईयर एगो, तो प्रेजेंट में क्या हो जाएगा, यानी x plus eight eight x plus ten हो जाएगा और वी की वैल्यू हो जाएगी टू एक्स प्लस टेन हो जाएगी, और दोनों में रिलेशन रेशो दिया है थ्री बाई फोर, तो आप इसको और लिख लीजिएगा। तो ये आपका हो, कितना हो जाएगा, देखो तो x plus x plus ten divide by two x plus ten equal to आपका थ्री बाई फोर। आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, आपको एक्स की वैल्यू निकल आएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, यानी ए की एज आ गई और वी की एज आ जाएगी। अगर ए की आ गई है तो वी की भी आ जाएगी। आप पूछा क्या था, प्रेजेंट एज। अगर एक्स और जी देखो एक्स आपका प्रेजेंट एज है, आपको टेन प्लस कर देना है तो प्रेजेंट की एज आ जाएगी। इसी प्रकार टू एक्स में आप टेन प्लस कर दोगे तो वी की एज आ जाएगी। दोनों को हम एक, दोनों को एडिशन, दोनों को हम प्लस कर देंगे तो हमारे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। चलिए तो क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आ गई, फाइव आ गई। x की वैल्यू फाइव आ गई तो b की वैल्यू आपकी टेन हो जाएगी। टेन ईयर एगो की एज है, तो प्रेजेंट की एज क्या हो जाएगी, प्रेजेंट की एज हो जाएगी आपकी, क्या हो जाएगी प्रेजेंट की एज। तो यहाँ से सॉल्व करोगे तो टोटल हो के आ जाएगा, यानी आपका ये हो गया आपका, देखो ये हो गया आपका 15 और ये आपका टू डजन डबल ट्वेंटी, फिफ्टीन और ट्वेंटी कितना होता है थर्टी फाइव, थर्टी फाइव दोनों की टोटल प्रेजेंट एज का टोटल है, यानी option C is the correct answer. कहीं पे भी डाउट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जस्ट आपको रिलेशन दिया था, उसी रिलेशन को आपको वेरीफाई कराना था, ठीक है। चलिए तो अब हम बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। चलिए तो 5 क्वेश्चन क्या है, 5 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। A and B invest in a business in the ratio three by two, यानी ए और बी ने एक बिजनेस स्टार्ट किया और जो इन्वेस्ट किया उसका रेशो है थ्री बाई टू, ठीक है। If five percent of total profit goes to charity, यानी टोटल प्रॉफिट का 5% जाता है किसमें, चैरिटी में, ठीक है। A share is 855, the total profit is, यानी अगर ए का जो शेयर है प्रॉफिट का वो एटी फाइव, 855 है तो टोटल प्रॉफिट क्या होगा ये आपको बताना है। तो आपको समझ में आ रहा है, इन दो व्यक्ति हैं ए और बी, दोनों ने बिजनेस स्टार्ट किया, थ्री बाई टू के रेशो में इन्वेस्ट से 5% जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट का वो चैरिटी में जाता है, तो आपको ए का शेयर दिया प्रॉफिट बताना है, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया। चलिए जो भी आंसर आप कमेंट करिएगा। चलिए हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और आगे बढ़ते हैं। चलिए तो अगर हम मान लें लेट टोटल प्रॉफिट अगर आपका 100 है, टोटल प्रॉफिट 100 है, तो यहाँ से 5% आपका चैरिटी में जाता है, तो बचा कितना, बचा आपका 95%। 95% बटेगा किसमें, ए और बी में। अब ए और बी का दोनों का रेशो दिया है, वो रेशो क्या है three by four. Three by four को अगर आप ए के इक्वल ए को देखो, ए का रेशो क्या है वो है 3, टोटल रेशो क्या है 5, यानी थ्री नाइन्टी फाइव परसेंट का थ्री बाई फाइव निकाल लेंगे तो ए की वैल्यू निकल आएगी। तो यहाँ से आपका ये क्लियर हो गया। तो यहाँ से ए का जो प्रॉफिट है वो निकल के आ गया, वो आ गया 57, क्योंकि 97 का क्या है, 97 का थ्री बाई फाइव, ठीक है। तो ये आपका 57 हो गया। आप ध्यान से देखो, देखो ध्यान से, ये क्या है, ये 57 है, वो प्रॉफिट है अकॉर्डिंग टू 100, यानी 100 के अकॉर्डिंग ही। जबकि जो प्रॉफिट दिया है ए का जो शेयर है वो 855 है। अगर आपको ए का प्रॉफिट पता है अकॉर्डिंग टू 100, तो आप अकॉर्डिंग टू, आप, 855 निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हैं। देखो यहाँ से हम सीधा सॉल्व करेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये होगा आपका Hundred divide by fifty five multiply eight hundred fifty five, eight hundred fifty five होगा, होगा कि नहीं होगा? क्यों? क्योंकि ये आपकी वन, वन शेयर की वैल्यू आ गई, जबकि शेयर कितना है 855 है, तो सीधा हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करोगे जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा आपका 1500 या फिर 1500, यानी option C is the correct answer. इसी प्रकार अगर पूछा जाता बी का शेयर पूछा जाता तो भी हम निकाल सकते थे। क्यों? क्योंकि टू बाई फाइव होता किसका, बी का प्रॉफिट, तो यहाँ पे बी की वैल्यू दी होती। ठीक है, तो ये आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। कहीं पे डाउट आया है तो आप कमेंट करिएगा। बढ़े आगे। यस, एनी क्वेश्चन की भी किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट आया है तो आप कमेंट करिएगा। इसके अलावा कोई टॉपिक, कोई भी क्वेश्चन है वो आपको डाउट कर रहा है, परेशान कर रहा है, तो आप कमेंट करिएगा, या फिर आप जो हमारे व्यू कॉन्टैक्ट्स हैं वहाँ से भी आप हमें सीधा फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा एक बार फिर से बता दें, जो student N T U G C NET J R F SET की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए हमने Paper 1 और पेपर 2 दोनों का ऑनलाइन कोर्स और टेस्ट सीरीज लॉन्च की है। इसके अलावा अगर आप Paper 1 का कंप्लीट 10 ईयर का पीडीएफ चाहते हो विथ एक्सप्लेनेशन के साथ, तो आप उसके लिए भी आप हमारी वेबसाइट W W dot B S I academy dot in visit कर सकते हैं, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स हैं वहाँ से भी आप हमें सीधा फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो कोई भी इंक्वायरी हो आप WhatsApp करिए, कॉल करिए या फिर हमारी वेबसाइट विजिट करिए। चलिए, थैंक यू, नए लेक्चर में मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.